समस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर इस वीडियो में हम लोग सामान ग्यान के आती महत्पून कोश्चन करेंगे जो कि आपके किसी भी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात कहना चाहूंगा कि जि के लिए स्टार्ट करते हैं आज का पीडियो आज के सेसन में पहला कोश्चन मनता है भारत में जोर सक्ति के उत्पादन के लिए सरवाधिक संभावना किस तर्ट पर है तो इसका अंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुजरात निमलिखित बांदों में से कौन सा एक सिचाई के लिए नहीं है तो आप्शन डी सिब समुद्रम अगला है सरीर में होने वाली राजशायने का भिकरियाओं का नियंत्रन कुछ बिसेश प्रोटीन करते हैं इनका नाम है तो आप्शन हार्मोन अगला है पारी इस्थितकिये तंतर की हाने से तुरंत प्रभावित होने बाली प्रजाती है आप्शन डी संकेतक प्रजाती अगला है मानव सरीर में सबसे बड़ी ग्रंती कौन सी है तो आप्शन डी लीवर अगला कोश्चन है आपका गलाइकोमा निमलिखित में से किसका रोग है तो आप्षिन डी नेत्र का अगला कोश्चन आपका बनता है निमलिखित में से किस रोग की रोग थाम टी के द्वारन नहीं की जा सकती आप्षिन भी मदु में अगला कोशन आपका बनता है भारत में किसके सासनकाल में सबसे पहले राजनीतिक एकता पाई गई तो ये हो जाएगा option C, मौर्या अगला कोशन बनता है सेर्षा निमलिकित में से किस राजवन्स से समंदित था option C, सूर अगला कोशन आपका बनता है गाईस भाराश्टिय द्वज का डिजाइन निमलिकित में से किसके द्वरा तयार किया गया था तो option D, पिंगली बैंक्या next question बनता है मुद्रा स्पीती की सूने दर उस बर्स में आवस्य मानी जाती है जब तो क्या होगा इसका option है बर्स के प्रतेक सप्ता में मुद्रा स्पीती की बार्शिक दर सूने हो अगला है अधिकेंद्र, इपी सेंटर क्या है option है भोकंप का केंद्र अगला कोशन आपका बनता है राश्ट्रिय आया है, तो राश्ट्रिय आया क्या होती है तो ये होती है option B उत्पादन लागत पर निवल राश्ट्रिय उत्पाद अगला है किस सहर को पूर्व का मोती कहा जाता है तो इसका क्या होगा option B सिंगापूर अगला कोशन आपका है बुलंद दरवाजे का निर्माण अकवर की किस राज पर बिजय के उपलच में हुआ था option C गुजरात बिजय निम्न मेंसे किस ने औरंग जेप के बिरुद्ध प्रथम जाट विद्रो का नेत्रत किया तो option C गोकुल अगला है सुमेलित करना है सुची एक में देश हैं सुची टू में सेर सुच कांक हैं और कूट के माध्याम से आपको मिलाना है option B पहला है जर्मनी जर्मनी का हो जाएगा चोथे से मिडर डेक्स फिर है सिंगापूर सिंगापूर का हो जाएगा दूसरे से सिमेक्स फिर है मुंबाई मुंबाई का हो जाएगा डोलेक्स फिर है जापान जापान का हो जाएगा निक्की निमलिखित में से किस जीब में सीत निस्करियता नहीं पाई जाती है तो option D गिरगिट अगला कोशन है निमलिखित में से किस मराठा सासक ने औरंग जेब के पुत्र को अपने दरवार में सरान दी थी अगला है निमलिखित में से किस मुगल बादसहा ने अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उडिसा में बिना कर दिये ब्यापार करने की आग्या प्रदान की थी अप्सन सी फरूक सियर प्रत्वी राज बिजय के रजयता कौन थे? आप्सन बी जयानक अगला है भारतिये आर्थ बेवस्ता को सबसे अच्छे ढंग से किन सब्दों में ब्यक्त किया जा सकता है? आप्सन डी मिस्रित आर्थ बेवस्ता अगला कोश्चन मनता है गाईस बन हिंता किस एंजाइम की कमी के कारण होती है? तो इसका क्या होगा आपका? आप्सन ए टाइरो सिनेज अगला है चन्नू दडो हडपा संस्कृती से सम्बंदित एक इस्थल है यह कहां इस्थित है? तो इसका अंसर क्या होगा? आपको बता देता हूँ आप्सन ए सिन्ध अगला है निम्नू बैंको को के स्थापना बर्स सुमेलित कीचिए कूट के माध्यम से तो इसका क्या होगा? आप्सन दी थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं आप्सन दी हो जाएगा पहला है भारतिये और द्योगिक बित्त निगम इसका हो जाएगा पहले से फिर भारतिये जीवन बीमा निगम इसका हो जाएगा तीसरे से फिर भारतिये और द्योगिक बित्त निगम अगला है एहोल में दुरगा मंदिर का निर्माड किसके सासनकाल में हुआ था? आप्सन भी चालुक क्या कोलकता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की? तो आप्सन भी लाड बेले जली अगला है स्वामी दयानन्द सरस्थी का जनम कहां हुआ था? आप्सन भी गुजरात अगला कोश्चन मनता है बर्ष 1905 के बिभाजन के पस्चात बंगाल एक प्रांद के रूम में पुना सुईकरत कब हुआ? आप्सन सी वर्ष 1911 में है अगला कोश्चन है निम्न में से किस प्रकार के तत्व उत्तम उत्परेरक सिद्ध होते हैं? आप्सन है संक्रमन तत्व अगला 1763 इस भी में पटना इस्थित अंग्रेजों की फ्रेक्टरी पर अधिकार किस ने किया था? आप्सन सी मीर कासिम अगला है बंगाल विवाजन के विरोध में कौन सा अंदोलन छेणा गया? तो आप्सन है स्वदेशी अंदोलन और आज का अगला कोश्चन है निम्निकित संगठनों पर विचार कीजिए और देखिए दोस्तों आगे कहता है इन में से कौन सा परमाणू उर्जा विवाग के अंतरगत है? तो कूड के माद्ध हम से बताना है आप्सन डी चारों है पहला क्या है? परमाणू खनिज नुसंदान एबं अनबेसन नेदे साले फिर है गुरुजल बोर्ड फिर है भारतिय रेयर अर्थ लिमिटेड अगला कोश्चन है इसमें भारतिय यूरेनियम कार्पोरेशन ये चारों है अगला कोश्चन है चमपारण सत्यागराय के दोरान गांधी जी पर मुकदमा कहां चलाये गया? थोड़ा सा दुंदला है लेकिन मैं पढ़के बता दे रहा हूँ तो ऑप्शन भी मोती हारी अगला है एक पेंट ड्राइब है तो पेंट ड्राइब क्या होता है? ऑप्शन सी हो जाएगा एक हटाई जा सकने बाली दुतिय भंडारन एकक या यूनिट कह सकते हैं अगला है सदाकत आसरम के स्थापना किसने की थी? तो सदाकत आसरम के स्थापना जो की थी वो की थी मज्रूल हक अगला है सौमी सहिजानन किसके नेता थे? ऐप्शन भी किसान अगला है भाराच छोड़ों आंदोलन के दोरान 11 अगस्त 1942 को पटना में पुलिस गोली कार्ण में मरने वाले छात्रों के संक्या कितनी थी अगला है कठोर जल में साबुन जाग इसलिए बनाते हैं क्योंकि अगला कोशन है भारत की स्वतनतता के बाद बिहार के पहले राजपाल काउन थे अगला है भारतिय समिदान के किस धारा के अनुसार बिदान सबा का गठन होता है ऑप्सेन सी एकसो सत्तर अगला कोशन मनता है विदान परिसत के सदस्यों की नियुनतम संक्या कितनी होती है ओप्सेन सी चालिस और अगला है पटना उच्छे न्यायले की स्थापना कब हुई थी तो ऑप्सेन भी वर्स उनिस्टो सोला भारती रिजरु बैंक के कारे हैं कोट के माध्यम से बताना है option C पहला दूसरा तिसरा पहला है यह नोट बाज सिक्के जारी करना सभी नोट बाज सिक्के जारी करना और दूसरा है सभी नोट बाज सिक्के बितरित करना और तिसरा है मौद्रिक नीती का निर्धारन करना नेक्स्ट कुश्चन आपका वनता है थोड़ा सा बहे मुगल बाज धियासकार कौन था जो हल्दी गाड़े के युद में मौजूद था तो इसका अंसर हो जाएगा ऑप्शन C बदा यूनी अगला है कंसोल लिडेटेड फंड आफ इंडिया से निकासी के लिए प्राधी करन निश्चित रूप से आना चाहिए ऑप्शन B भारत की संसत द्वारा अगला है किस संत ने चौदिवी सदी में भक्ती अंदोलन को उत्तर भारत में प्रबल बना दिया था ऑप्शन B रामानंद अगला है करो तथा अन्य प्राप्तियों के रूप में केंदर सरकार द्वारा प्राप्त समस्त राजस्चु सरकारी कारे के संचालन के लिए जमा किये जाते हैं ऑप्शन C कंसोलिडेटेड फंड आफ इंडिया में अगला है वीटी बैगन क्या है तो वीटी बैगन जो है आपको बता देता हूँ ऑप्शन B आनुवंसकी रूप में आनुवंसकी रूप से परिवर्तित बैगन अगला है भारतिय मानसून बन का बर्लन सबसे पहले किस अरब विद्वान द्वारा किया गया तो आप्शन C अलमसूदी अगला है भारत सरकार का पर्थम कानून अधिकारी काउन होता है आप्शन B भारत का एक्टार्णी जनरल और अगला है दच्छन भारत में सर पर्थम एक बिस्तरत सामराज का निर्माल किस ने किया आप्शन D चोल और आज का अगला कोश्चन है होटलों में पिज्जा अधिक स्वादिष्ट बनाने के लिए किस रसायन का प्रियोग किया जाता है तो आप्शन D मानो सोडियम गलूटामेट और आज का लाश्ट कोश्चन है प्राणी स्टार्च निमलेखित में से कौन सा है आप्शन C गलाइकोजन तो आज के इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें तो आपकोजन तो आपकोजन